तो दोस्तों आज हम UPPCS का जो पेपर हुआ है संडे को। नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों कैसे हैं आप सभी लोग? आप सभी का मैं स्वागत करता हूं BYJU'S एग्जाम प्रेप के इस प्लेटफॉर्म के ऊपर। मेरा नाम है रोहन त्यागी और मैं आज आपके समक्ष लेकर आया हूं भूगोल का और पर्यावरण का डिटेल्ड डीप डिस्कशन। जी हां, हर एक क्वेश्चन के हम चिथड़े उड़ा देंगे और इन डीप इन डिटेल हम बात करने वाले हैं दोस्तों कि हर एक क्वेश्चन का क्या आंसर होगा। कल ही के दिन से यानी कि सोमवार से आप देख रहे हैं कि हम सब्जेक्ट वाइज UPPCS के जो क्वेश्चंस आए हैं परसों के पेपर में उनका एनालिसिस आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। तो सबसे पहली चीज मेरी दरख्वास्त आप सभी लोगों से यह है कि इस क्लास को आप जितने भी प्लेटफॉर्म्स पर शेयर कर सकते हैं प्लीज कीजिए, बहुत जरूरी है, बहुत इंपॉर्टेंट है, सभी तक ये क्लास पहुंचनी चाहिए दोस्तों। ये मेरे लिए ही नहीं आपके लिए भी बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि उसी के बाद आप श्योर हो पाएंगे कि सही आंसर क्या है और गलत आंसर क्या है। देखिए अगर हम इस बार बात करते हैं तो 58 कितने, माफ कीजिएगा 53, यानी कि इन टोटल अगर आप देखोगे 53 क्वेश्चन आए हैं कहां से, ज्योग्राफी और एनवायरनमेंट से। 150 नंबर का पेपर होता है, उसमें से एक तिहाई से भी ज्यादा पेपर इस सब्जेक्ट से आ गया। और चाहिए क्या दोस्तों, मैंने आपसे बोला कि UPPCS का पेपर 150 नंबर का होता है, 150 क्वेश्चंस का होता है, 200 नंबर का होता है, और उन 150 प्रश्नों में से 53 क्वेश्चंस, 53 प्रश्न आए हैं कहां से? जी हां बताएं, एनवायरमेंट और ज्योग्राफी से। और इन सभी क्वेश्चंस को चलिए दोस्तों हम आज इन डिटेल डिस्कस करते हैं, सभी का सही उत्तर मैं आपको दूंगा। क्लास को लाइक कर दें, यह पहली शर्त है, और दूसरी शर्त यह है प्लीज इस क्लास को जितने भी प्लेटफॉर्म्स पे शेयर कर सकते हैं कीजिए, बहुत जरूरी है। दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी कीजिए, काफी इंपॉर्टेंट है। इसी के साथ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम, इंस्टाग्राम और फेसबुक के लिंक्स प्रोवाइड किए जाएंगे और उन लिंक्स के ऊपर कृपया करके जाकर ज्वाइन कीजिए। दोस्तों इसके अलावा आप देख सकते हैं कि प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू के लिए एक फुल फ्लेजेड बैच हमारा लॉन्च हो चुका है 12 जून से, यानी कि हमने संडे को लॉन्च किया था। उसमें अगर आप एनरोल कराना चाहते हैं तो फटाफट से करा लीजिए। एक फाउंडेशन कोर्स है जहां पर लैंग्वेज हम प्योर हिंदी रखने का प्रयास करें, जो हमारी लैंग्वेज है वो हिंदी होगी, जी हाँ। इसके अलावा दोस्तों UPPCS मेंस 2022 का जो कोर्स है वो भी हमने लॉन्च कर दिया। अगर आपके 105 नंबर से भी ऊपर हैं, 105 से 110 नंबर से ऊपर हैं, प्लस माइनस 10, तो आप इस बैच को जरूर ज्वाइन कीजिए। तो दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे ज्योग्राफी के प्रश्नों की। तो सबसे पहला प्रश्न आता है, खान मंत्रालय की वार्षिक रिपोर्ट 2020-21 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन से राज्य भारत के लोहा अयस्क का प्रमुख उत्पादक है, बताएं। देखो यहां पर यह बात समझनी जरूरी है कि लोहे के अयस्क का सबसे बड़ा उत्पादक उड़ीसा है और सबसे ज्यादा भंडार भी उसी के पास है, और फिर छत्तीसगढ़ है। तो एक और दो होना चाहिए, आंसर है इसका क्या दोस्तों, डी। जी हाँ, दिखा देता हूं आपको मैं यहां पर अगर भारत की स्टेट्स दिखाऊं तो भारत में इक्यावन प्रतिशत जो लोहा है उसका उत्पादन उड़ीसा करता है, आप देख सकते हैं। उसके बाद 18 परसेंट छत्तीसगढ़ करता है, फिर कर्नाटक है, फिर झारखंड है। अब बहुत बच्चे जो है यहाँ पर कंफ्यूज हो गए होंगे, झारखंड करें सेलेक्ट या फिर छत्तीसगढ़ करें। और UPPCS ने भी क्वेश्चन दोस्तों इसी प्रकार से डिजाइन किया है कि आधे बच्चे झारखंड करें जिन्होंने पढ़ा नहीं है, आपको ये क्वेश्चन पढ़ा होना चाहिए तभी आप इसका सही उत्तर दे पाएंगे। तो इस क्वेश्चन का आंसर डी है, इसमें कोई शक नहीं है और मैं आपको इसका आंसर दिखा चुका हूं। आंसर है इसका वन एंड टू। जी हाँ, आंसर इसका यहां पर वन एंड टू है, ये बात याद रखनी है, ठीक है। अगले प्रश्न के ऊपर मूव ऑन करेंगे दोस्तों। क्वेश्चन पूछता है कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी घाटी क्षेत्रफल के दृष्टि से सबसे बड़ी है। देखो सबसे पहले समझना जरूरी है कि घाटी यानी कि बेसिन क्या होता है। तो एक नदी बेसिन एक नदी और उसकी सहायक नदियों द्वारा सूखी भूमि का हिस्सा होता है। यानी कि मान लीजिए कि यहां पर ये नदी है, यहां पर ये नदी है, यहां पर ये नदी है, तो ये पूरा जो ड्रेनेज है, ये पूरा जो है ये बेसिन कहलाया जाएगा इस नदी का। सॉरी, समुद्र नहीं होगा बेसिन का हिस्सा, तो ये पूरा उसका इस नदी का मेन मुख्य नदी का बेसिन है। तो एक बार बेसिन एरिया के हिसाब से नदियों को देख लेते हैं। महानदी बेसिन आप देख सकते हैं लगभग एक lakh you know one lakh thirty nine thirty nine thousand six hundred and fifty nine kilometre square का ऐसा बेसिन है। नर्मदा नदी का नब्बे हजार नाइन्टी टू थाउजेंड के करीब का बेसिन है, कावेरी का पिचासी हजार के करीब बेसिन है और तापी का sixty three thousand kilometre पर किलोमीटर स्क्वायर का बेसिन है। तो यहां पर आपको समझ में आ रहा है कि सबसे बड़ा बेसिन महानदी का है। वैसे सबसे बड़ा बेसिन हमारे भारत में गंगा नदी का है। जी हाँ दोस्तों, तो यहां पर आंसर होना चाहिए सी, कोई शक नहीं था इस क्वेश्चन में और डेफिनेटली इसका आंसर सी ही होगा। फाइन। अच्छा, अगले प्रश्न पे चलते हैं दोस्तों। यहां पर कोस्ट्स की बात है, तट की बात है। भारत में सर्वाधिक ज्वारीय शक्ति उत्पादक तटीय क्षेत्र निम्नलिखित में से कौन सा है? और यहां पर देखो बहुत लोग you know बहुत कंफ्यूज भी होंगे कि सर क्या होना चाहिए इसका आंसर। तो आप मुझे खुद बताएं कि ऊर्जा, अगर आप टाइडल ज्वारीय ऊर्जा की बात करते हैं तो सबसे ज्यादा ज्वारीय ऊर्जा कहां से बना पाएंगे? जहां पर सबसे ज्यादा टाइडल रेंज होगी, यानी कि ज्वार परिसर होगा। ज्वार परिसर क्या होता है, टाइडल रेंज क्या होता है? मान लीजिए ये भाटा है, भाटे पर पानी यहां तक आ जाता है, यानी कि ये बेसिकली एब है, इसको आप इंग्लिश में एब भी बोलते हो या इसको आप लो टाइड बोलते हो। आ रही बात समझ? और ये हाई टाइड है, यानी कि ये ज्वार है, यानी कि इसको आप इंग्लिश में सिंपली टाइड या फिर इसको आप हाई टाइड बोलते हो। क्या बोलते हो? High tide. तो सुबह पानी यहां तक आता है और उसके बाद वहां तक जाता है। तो होगा क्या? देखो, जितनी ज्यादा आपकी ज्वार परिसर होगी उतना ही समय पानी को ऊपर से नीचे जाने में लगेगा, और जितना समय पानी ऊपर से नीचे जाएगा उतने ही टाइम पर पानी टरबाइन को घुमा पाएगा। टरबाइन अगर यहां पर हम लगाएंगे, इधर बिल्कुल नीचे लगाते हैं टरबाइन, अगर आपने टरबाइन यहां लगाई है तो पहले पानी ऊपर तक चढ़ेगा, फिर नीचे आएगा, और दोनों आते जाते पानी जो है आप देखेंगे टरबाइन को घुमाएगा और बिजली को प्रोड्यूस करेगा। तो सबसे ज्यादा जहां पर ज्वार परिसर है, टाइडल रेंज है, वहां पर सबसे ज्यादा क्षमता होगी ऊर्जा बनाने की, ऊर्जा को बनाने की। और भारत का मैप अगर आप देख लेते हैं मेरे प्यारे मित्रों, तो सबसे अधिक टाइडल रेंज आपको गुल्फ ऑफ कैम्बे या फिर खंबत में दिखती है, जो 11 मीटर की है, यानी कि जो लो टाइड और हाई टाइड यानी कि ज्वार और भाटा में फर्क है वो 11 मीटर का है। और यहां पर आपके पास कितनी पोटेंशियल है, 7000 मेगावाट तक ऊर्जा आप यहां से बना सकते हैं। कच्छ में देखें 1200 मेगावाट की क्षमता है, और सुंदरबंस में अगर आप देखते हैं तो 100 मेगावाट की क्षमता है। लेकिन यहां पर जहां पर टाइडल रेंज बहुत कम है, खास रूप से कोरमंडल कोस्ट और मालाबार कोस्ट पर, यहां पर टाइडल ऊर्जा का उतना अच्छा प्रोस्पेक्ट नहीं है जितना और दूसरे क्षेत्रों में है। तो हाईएस्ट गुल्फ ऑफ कैम्बे या फिर गुल्फ ऑफ खंबत में है, तो यहां पर आप देख सकते हैं आंसर सी होना चाहिए, खंबत कोस्ट होना चाहिए, आंसर इसका सी है। जी हां, अगर इस क्वेश्चन को ऐसे पूछा जाता कि सबसे कम किसका है, तो सबसे कम मैं बताऊंगा केरला का है, सबसे उसके बाद उसके बाद मन्नार कोस्ट का है जो तमिलनाडु में है, उसके बाद नॉर्दर्न सिरकार्स और उसके बाद खंबत कोस्ट जिसका सबसे अधिक है। आती है बात समझ? इजी है, आसान था भाई, आया ना क्वेश्चन? आसान था या नहीं था? चलो अगले क्वेश्चन पे आएंगे। बड़ा आसान क्वेश्चन है और अभिकथन और कारण का क्वेश्चन है, असर्शन रीजन का क्वेश्चन है। क्वेश्चन फर्स्ट स्टेटमेंट में, स्टेटमेंट में कहता है कि आगरा और दार्जिलिंग एक ही अक्षांश पर स्थित हैं। ठीक है भाई, मान ली बात। लेकिन फिर भी आगरा का सर्दियों में तापमान 16 डिग्री सेल्सियस एवरेज रहता है, वहीं दार्जिलिंग का दोस्तों औसत तापमान केवल 4 डिग्री सेल्सियस रहता है। इसका कारण क्या है? वो कहता है कारण यह है कि तापमान हाइट के साथ, ऊंचाई के साथ गिरता है। तो एक बार हम दोनों स्टेट्स को कंपेयर कर लेते हैं, दोनों जगहों को। ये आपका आगरा है, देख लीजिए, और ये आपका दार्जिलिंग है, आया ना।
और अगर आप इन दोनों को देखते हो, आगरा को और दार्जिलिंग को, ये एक ही लाइन पर है लगभग, और इनकी अक्षांश लगभग 27 डिग्री उत्तर पे है। दोनों ही 27 डिग्री उत्तरी अक्षांश पर हैं। आप इसको क्लियरली देख सकते हैं दोस्तों। और अगर आप इसको देखते हैं तो आपको ये बात समझ में आती है कि जो आ, जो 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 दार्जिलिंग है वो हिमालय पे है और दार्जिलिंग की औसतन हाइट जो है वो लगभग 2100 मीटर है। वहीं आगरा की जो औसतन हाइट है वो केवल 200 मीटर है। तो लगभग दो किलोमीटर का फर्क है ऊंचाई में। और ज्योग्राफी में यह बात पढ़ाई जाती है, लैप्स रेट, हांस दर की बात पढ़ाई जाती है कि प्रत्येक किलोमीटर पर लगभग चार, छह पॉइंट चार डिग्री सेल्सियस तापमान में गिरावट आती है। यानी कि अगर आप पॉइंट ए पर खड़े हैं और यहां पर तापमान 40 डिग्री सेल्सियस है तो पॉइंट बी जो कि एक किलोमीटर ऊपर है, यहां पर तापमान होना चाहिए कितना बताएं, 33.6 डिग्री। और लगभग दो किलोमीटर का फर्क हमें दिखता है, तो लगभग जो डिफरेंस है वो 13 डिग्री का होना चाहिए। 13 डिग्री का होना चाहिए लगभग। कितना डिफरेंस होना चाहिए दोस्तों? 13 डिग्री सेल्सियस का डिफरेंस होना चाहिए। और यहां पर क्या लिखा है, कितने का ही है, 12 डिग्री दिया हुआ है देखो। तो लगभग वो चीज जस्टिफाइड है, है ना? बताएं मुझे जस्टिफिकेशन है या नहीं दिख रही आपको? तो ये बिल्कुल सही है जो अभी कथन है, और कारण भी बिल्कुल ठीक है, और इसलिए इसका आंसर जो है दोस्तों डी होना चाहिए, यानी कि ए तथा आर दोनों सही हैं और आर और ए की सही व्याख्या है, सही परिभाषा है, बिल्कुल ठीक बात है, बिल्कुल आंसर इसका डी होगा, ये बात याद रखनी है। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। भाई यहां पर एक लिस्ट दी है पर्वत चोटियों की और पूछा है कि इसमें से कौन सा हिमालय का हिस्सा नहीं है। दोस्तों अगर आप दुनिया के सबसे ऊंचे पर्वतों को देखते हो तो यहां पर मैंने लिस्ट दी हुई है। सबसे ऊंचा माउंट एवरेस्ट है, फिर केटू है, फिर कंचनजंगा है, फिर लोहत्से है, फिर मकालू है, फिर छोयू है। तो यहां पर छोयू है और लोहत्से दिया हुआ है, देखो है ना, छोयू और लोहत्से, तो ये दोनों ही माउंट एवरेस्ट के पास ही हैं, यानी कि उसी का जो हिमालय है उसका हिस्सा है। वहीं अन्नामलाई वेस्टर्न घाट्स का हिस्सा है, आपको पता होना चाहिए। अन्नामलाई पर्वत जो हैं वो वेस्टर्न घाट्स का हिस्सा है। देखो ये यहां पर अन्नामलाई आपको देखने को मिलते हैं, ये बाबा बुदान हिल्स है, यहां पर बाबा बुदान के नीचे आप आते हो, ये, ये नीलगिरी है, ये कौन से हैं दोस्तों? नीलगिरी। नीलगिरी के नीचे आते हो ये वाले, ये आपको दिखते हैं अन्नामलाई हिल्स, और उसके नीचे और आते हो तो आपको देखते हैं येल्लामला, जिसको आप कार्डेमम हिल्स बोलते हो। क्या बोलते हो आप इसको? येल्लामला या फिर कार्डेमम हिल्स।
आया ना, बताएं भाई। तो अन्नामलाई किसका हिस्सा है? पश्चिमी घाट का हिस्सा है। उसके अलावा दोस्तों जो ईस्टर्न घाट्स हैं, पूर्वी घाट हैं, उसका हिस्सा है सीरुमलाई, और यहां पर मदुरई के ऊपर आपको सीरुमलाई देखने को मिलते हैं। देख रहे हैं आप? तो ये यहां से आप देख रहे हो वेस्टर्न ईस्टर्न घाट्स आ रहे हैं जो कि सीरुमलाई तक लेकर जा रहे हैं आपको। तो सीरुमलाई जो है वो पूर्वी घाट का हिस्सा है, ईस्टर्न घाट्स का हिस्सा है। ये बात आपको याद रखनी है, काफी आसान, काफी इजी है, और इसलिए इन दोनों को आप एलिमिनेट कर सकते हैं और आंसर केवल डी होना चाहिए, यानी कि केवल एक तथा दो। आंसर क्या है दोस्तों? डी। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं दोस्तों। ये क्वेश्चन कहता है कि जो भारत है वो छठी सबसे बड़ी दुनिया की देश है। ये बिल्कुल ही गलत स्टेटमेंट है। भारत सातवां सबसे बड़ा देश है। सबसे बड़ा देश पूरी दुनिया में रूस है, रूस के बाद कनाडा है, कनाडा के बाद चाइना है। अगर आप पानी का क्षेत्र नहीं लेते फिर अमेरिका है। अगर पानी के क्षेत्र को मापते हैं तो जो अमेरिका है वो चाइना से ऊपर है। उसके बाद आपका आता है ब्राजील, ब्राजील के बाद ऑस्ट्रेलिया। ये टॉप छह देश हैं और ऑस्ट्रेलिया के बाद आता है भारत। तो भारत सातवां है, इसलिए स्टेटमेंट वन गलत होती है और आप आराम से ऑप्शन डी को एलिमिनेट कर सकते हैं। और भारत लगभग 2.4% पूरी दुनिया का क्षेत्र ऑक्यूपाई करता है। बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। आप कोई ऐसे पढ़ते हो कभी पॉपुलेशन के ऊपर तो हमेशा यही लिखा जाता है कि भारत के अंदर लगभग दुनिया की 20% जनसंख्या है, लेकिन भारत केवल, भारत के पास दुनिया का 2.4% क्षेत्रफल है। इसके बाद दोस्तों जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है वो भारत से गुजरती है और भारत को दो लॉन्जिट्यूडनल हाफ में डिवाइड करती है। कर्क रेखा देश के बीच से गुजरती है, बिल्कुल ठीक बात है। ऑप्शन थ्री बिल्कुल ठीक लगता है मुझे। और option four India lies completely in tropic zone, ये गलत है दोस्तों। अगर आप ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को देखते हैं तो ये निकल रही है आपकी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ये भारत को दो अलग बराबर हिस्सों में बांटती है, बिल्कुल ठीक बात थी। लेकिन जो ऊपरी हिस्सा है दोस्तों ये उप उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में है, यानी कि सब ट्रॉपिकल एरिया में है, और कुछ उत्तर के हिस्से बिल्कुल शीतोष्ण हैं और नीचे वाला हिस्सा आप कह सकते हैं कि ये पूर्ण रूप से उष्णकटिबंधीय है, यानी कि मेरे प्यारे मित्रों ट्रॉपिकल एरिया है। तो ये बिल्कुल स्टेटमेंट जो है वो गलत है, बिल्कुल गलत है। तो फोर्थ को भी एलिमिनेट आपको करना पड़ेगा और आंसर जो है वो आता है टू एंड थ्री ओनली, यानी कि इस क्वेश्चन का आंसर ए है। जी हाँ। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर मूव ऑन करते हैं और बात करते हैं एक और बहुत ही सिंपल क्वेश्चन की। दोस्तों यहाँ पर एक तरफ पर्सन्स के नाम दिए हैं, व्यक्तियों के नाम दिए हैं और दूसरी तरफ वो किससे संबंधित है वो दिया है। तो मैं नीचे से शुरू करूंगा। देखिए, जब इंदिरा गांधी जी भारत की प्रधानमंत्री थी तो उनके वित्त मंत्री मोरारजी देसाई थे और मोरारजी देसाई ही वो थे जिन्होंने भारत के अंदर बैंक्स को नेशनलाइज किया, यानी कि जो बैंक का नेशनलाइजेशन था वो मोरारजी देसाई ने ही किया था जब वो वित्त मंत्री थे।
तो आंसर क्या होना चाहिए, डी को आप जोड़ दो ए से। तो अगर आप डी को कनेक्ट करते हो ए से तो यहां पर दो ऑप्शंस को आप इजीली एलिमिनेट कर पाओगे। अब ये सभी को पता है कि एम एस स्वामीनाथन जी हरित क्रांति के पितामह हैं, तो इसको ए को तीन से जोड़ दीजिए और ए को जैसे आप करते हो तो सिर्फ दो चीज पता होनी चाहिए आपको और आपका आंसर जो आएगा वो सी आएगा। जी हाँ, एल के झा जी वो इकोनॉमिक एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स उन्होंने की हैं, बिल्कुल ठीक बात है दोस्तों, एल के झा जी ने ये किया है और सरकार में बहुत बड़ी पोस्ट पर ये रहे हैं। इसके अलावा वर्गेसी कुरियन जी को मिल्क प्रोडक्शन का पितामह बोला जाता है और अमूल कोऑपरेटिव को स्थापित करने में इनका बहुत बड़ा योगदान रहा है। तो आंसर आता है इस क्वेश्चन का सी, काफी आसान और इजी क्वेश्चन था। अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, दोबारा से मैच द फॉलोइंग जैसा क्वेश्चन है, पर आपको यहां पर देखना है कि सही तरीके से कौन सा मैच्ड है। तो केडिया ट्राइब उड़ीसा में रहते हैं, कोई इसमें शक नहीं है, बिल्कुल ठीक बात है। और पलायन ट्राइब भी तमिलनाडु में रहते हैं, बिल्कुल ठीक बात है। लेकिन जो कुक्की ट्राइब है, कुक्की ट्राइब ये रहता है कहां पर? देखो ये है कुकी ट्राइब, और ये कुकी ट्राइब आपको देखने को मिलता है कहां पर? जी हां, मिजोराम में। कहां पर मिलता है? मिजोराम में, उत्तर प्रदेश में नहीं है दोस्तों। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है। यनादी ट्राइब राजस्थान में नहीं है दोस्तों, यनादी ट्राइब आपको देखने को मिलता है आंध्र प्रदेश में, ये ईस्टर्न घाट्स में रहते हैं, यनादीज हैं ये, देख सकते हो आप यनादी ट्राइब। तो ये भी बिल्कुल गलत स्टेटमेंट है और आंसर होना चाहिए एक और चार, यानी कि आंसर जो है इसका वो बी है, एक और चार। आती है बात समझ? हाँ जी बताएं। अच्छा, नेक्स्ट स्टेटमेंट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं दोस्तों। ये देखो, ये बहुत ही ज्यादा you know विवादित क्वेश्चन है, क्योंकि लोगों को नॉलेज की थोड़ी सी यहाँ पर कमी है, बहुत सारे टीचर्स हैं उनको इतनी प्रॉपर नॉलेज नहीं है। तो देखो, असर्शन यानी कि अभिकथन कहता है कि विश्व में विश्व में चिले कॉपर का यानी कि तांबे का प्रमुख उत्पादक है। ये बिल्कुल ठीक बात है। मैं अपनी क्लासेस में बच्चों को पढ़ाता हूं कि सी से चिले और सी से कॉपर, सी से चिले और सी से कॉपर, ये बिल्कुल ठीक बात है। तो अगर आप दुनिया में देखते हैं तो चिले सबसे बड़ा उत्पादक है, कोई दिक्कत नहीं है। सेकंड नंबर पे पेरू है, फिर चीन है और उसके बाद डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो है। जी हाँ, और रीजन कहता है कि जो नॉर्दर्न चिले है, उत्तरी चिले है, उसके अंदर आपको पॉर्फेरी कॉपर डिपॉजिट्स देखने को मिलते हैं। अब बच्चों को ये नहीं पता ये पॉर्फेरी तांबे के क्या डिपॉजिट होते हैं। और आप यहां पर अगर देखते हैं तो उत्तरी, क्या मेरे प्यारे मित्रों, उत्तरी यानी कि नॉर्दर्न चिले में आपको एक फॉल्ट मिलती है देखने को, जिसको हम कहते हैं डोमयको फॉल्ट। और ये डोमयको फॉल्ट जो है एंडीज का हिस्सा है, आप देख सकते हैं। और मेरे प्यारे मित्रों, यहां पर आपको पॉर्फरी कॉपर डिपॉजिट्स अच्छी मात्रा में दिखते हैं। देखो, तो ये मैंने प्रूव कर दिया कि बिल्कुल ठीक बात है, दोनों स्टेटमेंट एकदम ठीक है और अभिकथन और कारण बिल्कुल सत्य है और जो ए है वो सही व्याख्या, जो ए है उसकी सही व्याख्या आर है। आ रही है बात समझ? तो आंसर इसका होगा डी, याद रखिएगा, ठीक है। तो ये इंफॉर्मेशन ऑनलाइन भी अवेलेबल है, मैं आपको बता रहा हूं, आंसर डी है, ये बिल्कुल करेक्ट डेफिनेशन है। जी हाँ। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर बात करते हैं भाई, इनमें से कौन सी डैम जो है वो वो यूपी में नहीं है, तो आपको पता होना चाहिए जो अदवा डैम है, जो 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 ये डैम है ये कहां पर है, आप देख सकते हो जो बदुआ डैम है वो बिहार के अंदर है। डैम्स इन बिहार सर्च कर लेना गूगल पर, आपको दिख जाएगा कि गंगा नदी के ऊपर है, गंगा बेसिन के अंदर है बेसिकली बदुआ डैम, और आंसर इसका होना चाहिए ए, इसमें कोई शक नहीं है, ठीक है। अगला क्वेश्चन भाई देखो, ये भी मैं क्लास के अंदर क्वेश्चन हमेशा से करवाता हूं। एक तरफ लोकेशन दी है, एक तरफ एल्यूमिनियम प्लांट्स का नाम लिखा है और बोला है कौन सही मैच नहीं करता। तो अगर मैं आपको सभी एल्यूमिनियम प्लांट्स का मैप दिखाऊं भारत के, तो आपको एक बात देखने को मिलेगी कि जो मालको है यानी कि मद्रास एल्यूमिनियम कोऑपरेशन है, इसको आप बोलते हो, वो वो सालेम जिले में है, मेटूर डैम के पास। सालेम जिले में कहां पर है? मेटूर डैम के पास, सालेम जिले में, ना कि चेन्नई। चेन्नई यहां पर है, तो ये गलत है, यानी कि ये बिल्कुल ही गलत दिया हुआ है और इसलिए जो आंसर है वो आपका ए है, क्योंकि यही तो पूछा है, नॉट करेक्टली मैच्ड पूछा ना भाई, देख सकते हैं आप यहां पर। अच्छा, अगले प्रश्न के ऊपर आएंगे दोस्तों। दुनिया भर में अलग अलग सेंटर्स हैं, ओसाका, डेट्रॉइट, क्यूबा और सेंट सेंट पीटर्सबर्ग, ठीक है। थोड़ी सी स्पेलिंग यहां पर गलत है, सेंट पिट्सबर्ग लिखा है, वैसे पीटर्सबर्ग होना चाहिए। तो अगर मैं आपको दुनिया का मैप यहां पर दिखाता हूं दोस्तों, मेरे प्यारे मित्रों, तो डेट्रॉइट आपको यहां देखने को मिलता है। डेट्रॉइट में फोर्ड की बहुत बड़ी फैक्ट्री है, तो ये ऑटोमोबाइल्स के साथ एसोसिएटेड है। सेंट पीटरबर्ग उत्तरी रशिया में है, यहां पर कोस्टल सिटी है, बाल्टिक सी पर इसका गुल्फ ऑफ बोथनी और बाल्टिक सी पर इसका मुहाना है। ये आपका सेंट पीटर्सबर्ग है जी, देख लें। और यहां पर आपको देखने को मिलती है शिप बिल्डिंग, काफी सारी शिप्स जो हैं वो यहीं पर बनती हैं, क्योंकि ये रशिया का एकमात्र दूसरा सबसे बड़ा शहर है और एकमात्र ऐसा शहर है बहुत बड़ा जो कि तटीय क्षेत्र पर है। ओसाका की बात करते हैं, क्यूबा की बात कर लेते हैं। क्यूबा ये रहा, और क्यूबा फेमस है अपनी सिगार्स के लिए, जिसको अमेरिका में बैन भी किया हुआ है, आप देख सकते हैं। और ये है आपका जापान में ओसाका।
ये क्या है? ओसाका, जो कि अपने कॉटन टेक्सटाइल के लिए फेमस है। किसके लिए फेमस है दोस्तों? कॉटन टेक्सटाइल के लिए फेमस है। समझ में आ गई बात? इजी था क्वेश्चन, काफी आसान था। तो ओसाका को करना है कॉटन टेक्सटाइल के साथ, यानी कि ए को करना है मैच थ्री के साथ। आपको अगर एक भी पता होगा ना तो आप कर दोगे आंसर, और इसलिए जो आंसर आता है वो आता है इसका बी, डेट्रॉइट ऑटोमोबाइल के साथ, बिल्कुल ठीक बात है। क्यूबा सिगार के साथ और सेंट पीटर्सबर्ग जो है शिप बिल्डिंग के साथ। तो आंसर है इस क्वेश्चन का डी। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर बात करते हैं, पेगुयोमा रीजन। तो ये भी इंटरनेट पे इसका आंसर अवेलेबल नहीं है और इसलिए बहुत सारे टीचर्स जो हैं वो कंफ्यूज्ड हैं। दोस्तों एक बात समझना मेरी, पहले आप ये समझ लो ये म्यांमार का मैप है और ये भारत है, है ना, ये ब्रह्मपुत्र नदी आपको यहाँ दिखती है और ये आपके पूर्वांचल की पहाड़ियां हैं जो खास रूप से भारत और म्यांमार के बॉर्डर पर हैं। जब ये पूर्वांचल की पहाड़ियां, जब ये पूर्वांचल की पहाड़ियां म्यांमार के अंदर एक्सटेंड होती हैं तो आप इनको बोलते हो अराकन योमा। ये आपकी अराकन योमा है। और ये जो पीछे यहां पर आपको पहाड़ियां दिखती हैं इसके पैरेलल, ये पेगुयोमा है। और म्यांमार की अगर मैं बात करूं, यानी कि बर्मा की मैं बात करूं, तो बर्मा दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा उत्पादक है टिन का। और आपको पता होगा कि जब से बर्मा में, म्यांमार में मिलिट्री शासक आए हैं, वहां की डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड सरकार को हटाकर, तब से म्यांमार टिन चाइना को नहीं दे रहा है। और इसी के ऊपर एक बहुत ही बढ़िया आर्टिकल आया था टाइम्स ऑफ इंडिया में, मेरे प्यारे मित्रों, और इसीलिए ये क्वेश्चन जो है ये पूछा भी गया है। देख रहे हो, आ रही है बात समझ? ये क्वेश्चन पूछा क्यों गया? क्योंकि दोस्तों ये जो चीज थी ये थी कहां पर? जी हां, ये चीज जो थी ये न्यूज में थी, ये न्यूज में थी और इसीलिए इस क्वेश्चन को पूछा भी गया है। आती है बात समझ? बताएं, कोई डाउट किसी को पूछना हो तो। और इसीलिए इसका आंसर है बी, टिन। आंसर क्या है? बी, टिन। आ रही है बात समझ? देखो आप मिनरल ऑयल को तो हटा ही सकते हो कि ये नहीं है, कॉपर भी ठीक मात्रा में यहां पर नहीं मिलता, चांदी मिलती है लेकिन चांदी से ज्यादा टिन मिलता है, तो टिन इसका आंसर होगा। आ रही है बात समझ? चलिए दोस्तों, बहुत ही आसान क्वेश्चन था भाई, ये क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। एक तरफ भारत के अंदर झरने दिए हुए हैं, दूसरी तरफ उनकी लोकेशन क्या है बताएं। तो दूध सागर सभी को पता है कि मांडोवी नदी के ऊपर है, इसको आप महादाई नदी कहते हैं, और ये गोवा के अंदर है, यानी कि ए को कनेक्ट करना है चार के साथ, तो आप यहां पर इजीली इसको एलिमिनेट कर सकते हैं।
ठीक है, बरकाना वाटरफॉल्स अगर आप ऊपर देखेंगे तो सीथा नदी के ऊपर है कर्नाटक में, यहां पर देख सकते हैं कर्नाटक के अंदर है, शिमोगा जिले में, और ये टॉप टेन भारत के सबसे ऊंचे वाटरफॉल्स में आता है। बरकाना कहां पर है? कर्नाटक में। तो बी को एक से कनेक्ट करना है और यही करते ही आपको आंसर मिल जाएगा जो कि डी है। सी जो है यानी कि खानदार वाटरफॉल्स जो है वो आपको देखने को मिलते हैं उड़ीसा में, और पलानी वाटरफॉल्स हिमाचल प्रदेश में, कुल्लू के पास है ये, यहाँ पर मैं गया भी हूँ घूमने के लिए। तो आंसर है आपका डी। जी हाँ, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, इजी है। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन बात करता है उत्तर प्रदेश की पश्चिमी क्षेत्र अन्य क्षेत्रों की तुलना में अधिक विकसित है। जो वेस्ट यूपी के डिस्ट्रिक्ट्स हैं, मेरठ हो गया, गाजियाबाद हो गया, नोएडा हो गया, मुजफ्फरनगर हो गया, शामली हो गया, सहारनपुर हो गया, मुरादाबाद, बिजनौर हो गया, ये ज्यादा विकसित इसलिए है दोस्तों क्योंकि यहाँ पर हरित क्रांति आई है। ये हरित क्रांति वाला क्षेत्र है, आप देख सकते हो वेस्ट यूपी का जो क्षेत्र है वो हरित क्रांति वाला क्षेत्र है, और इसलिए दोनों स्टेटमेंट परफेक्टली ठीक है दोस्तों। और जो आंसर है सही पूछिए स्टेटमेंट वो होना चाहिए बी, यानी कि बोथ वन एंड टू। जी हाँ, बिल्कुल ठीक बात है। अब भाई मेरी क्लास जो है वो लगभग डेली बेसिस पर होती है। अगर मैं समय की बात करूं तो एज सच कोई समय नहीं है, आप देख सकते हैं you know लिखा हुआ कि इसी समय होनी है, बट मैं डेली क्लास लेने का प्रयास जरूर करता हूं जी। अच्छा, अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, इन शहरों को आपको जनसंख्या के हिसाब से व्यवस्थित करना है। सभी को पता है, बहुत ही आसान दोस्तों ये क्वेश्चन है। कानपुर यूपी का सबसे बड़ा शहर है और इसी बेसिस पर आप एलिमिनेट कर सकते हैं। कानपुर के बाद लखनऊ है जो राजधानी है, और उसके बाद गाजियाबाद है, और उसके बाद आगरा है। तो आंसर होना चाहिए सी। आंसर क्या होना चाहिए आपका? 98 का सी होना चाहिए। आ रही है बात समझ? बताएं। अगला क्वेश्चन, काराकुम रेगिस्तान इनमें से कौन से देश के अंदर स्थित है? तो ये काफी डिफिकल्ट क्वेश्चन था और आपको इसका एग्जैक्ट आंसर पता होना चाहिए। और ये आप देख सकते हो तुर्कमेनिस्तान है और यहां पर आपको पूरा रेगिस्तान देखने को मिलता है। तो आंसर जो है इसका वो तुर्कमेनिस्तान है मेरे प्यारे मित्रों। आंसर है इसका एक सीधा क्वेश्चन था ज्योग्राफी का। दोस्तों निम्न में से कौन सी जगह पर आपको रुहुर कोयला क्षेत्र देखने को मिलता है, रुहुर कोल फील्ड्स देखने को मिलती हैं? और इसका आंसर सभी को पता है जर्मनी। ये आप देख सकते हैं रूहर है जर्मनी में। रूर एक नदी है और उसके बेसिन में आपको कोयला अच्छी मात्रा में मिलता है। फ्रांस में लॉरेन है, है ना, पता होना चाहिए आपको। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं दोस्तों। एक तरफ महासागर दिए हुए हैं और दूसरी तरफ अधिकतम गहरा बिंदु दिया हुआ है, यानी कि सबसे गहरी जगह कौन सी है। तो वो दुनिया को पता है, सभी को पता है कि सबसे गहरी पॉइंट पूरी दुनिया में प्रशांत महासागर में है, जिसका नाम है क्या, चैलेंजर डीप, और एक मरियाना ट्रेंच में। ट्रेंच क्या होता है? ट्रेंच यानी कि खाई, समुद्र के अंदर खाई। तो जो मैरियाना ट्रेंच है वो प्रशांत महासागर में है, तो ए थ्री है, और ए थ्री करते ही आप दो ऑप्शंस को हटा सकते हैं। देख लिया आपने, हटा दिया। आर्कटिक में आपको देखने को मिलती है मॉली ट्रेंच, यानी कि जो बी है वो फोर है, तो आप यहां पर हटा सकते हैं। और इंडियन ओशन में सुंडा ट्रेंच है, जी हाँ, इंडियन ओशन के सबसे गहरा पॉइंट है। और अटलांटिक ओशन में पोर्चो रिको ट्रेंच है, पोर्चो रिको एक देश भी है अटलांटिक महासागर में। तो आंसर है डी, आंसर इसका होना चाहिए डेफिनेटली डी। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर बात करते हैं। The idea of rurbanisation was elaborated by which one of the following sociologist. दोस्तों इसका आंसर सी है, जी एस घुरे। आंसर क्या है इसका? जी एस घुरे, सीधा सीधा क्वेश्चन है। अच्छा, आ, दूसरा क्वेश्चन आता है बोर्नियो के ऊपर। देखिए बोर्नियो एक साउथ ईस्ट एशिया के अंदर देश है, और अगर मैं आपको यहां पर वर्ल्ड मैप खोलकर दिखाऊं तो वर्ल्ड मैप के अंदर आपको दिखेगा बोर्नियो का आइलैंड। तो यहां पर आप देख सकते हैं मेरे प्यारे मित्रों, दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा द्वीप है बोर्नियो, ये रहा, दिख रहा है आपको। और यहां पर आपको दिखते हैं तीन देश हैं। सबसे पहला इंडोनेशिया है, दूसरा देश मलेशिया है ऊपर, और तीसरा देश छोटा सा देश यहां लिखा हुआ आपको दिखता है ब्रुनई है। कौन सा देश है दोस्तों? ब्रुनई देश है। मैं थोड़ा सा जूम इन करके आपको दिखाऊंगा तो आपको थोड़ा बेटर समझ में आए मेरे हिसाब से। अब आप देख सकते हैं यहां पर ये आपको छोटा सा देश यहां लिखा हुआ दिखता है ब्रुनई, दिख रहा है आपको? बताएं मुझे। फाइन, चलिए तो ये कहानी है। और अब जरा हम क्वेश्चन के ऊपर वापस से चलते हैं जो हमारा क्वेश्चन था, और उसको समझते हैं कि क्या उसका सही उत्तर होने वाला है। तो अगर आप इस क्वेश्चन को देखते हैं, जो क्वेश्चन ये रहा, एक सेकंड रुकेगा, हाँ ये रहा, तो ये बिल्कुल ठीक बात है भाई। तीन देश हैं, कौन कौन से? इंडोनेशिया, मलेशिया और ब्रुनई। क्लास में बताता हूं हमेशा इस चीज के बारे में। और ये वॉल्केनिक डिपोजिशन से बना है, ये बिल्कुल गलत बात है भाई। इतना बड़ा आइलैंड वॉल्केनिक डिपोजिशन से बन ही नहीं सकता, पहली चीज तो ये समझ लीजिए। ये बना इसलिए है क्योंकि इस द्वीप के नीचे यूरेशियन प्लेट और, और फिलीपींस और साथ ही पैसिफिक प्लेट टकरा रही हैं, जिसकी वजह से इसका तो ये बना है, और इसीलिए ये स्टेटमेंट गलत होती है। और इसका जो आंसर है वो डी है, यानी कि ओनली वन। अच्छा, क्वेश्चन पूछता है कि क्वेश्चन ने देखो यहां पर पूछना ट्रू पूछा है, जी हाँ ट्रू, ट्रू स्टेटमेंट ही पूछी है, बिल्कुल ठीक बात है। तो आंसर क्या है? बिल्कुल ठीक बात है दोस्तों, आंसर जो है वो ये ठीक है, ये गलत है, आंसर है डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे। जनसंख्याकीय लाभांश क्या है, यानी कि डेमोग्राफिक डिविडेंड क्या होता है? यानी कि दोस्तों वो पॉपुलेशन जो काम करने योग्य होती है, यानी कि लेबर फोर्स में वो पार्टिसिपेट करती है, सहयोग देती है लेबर फोर्स में। और कौन सी वो है? वो है आपकी डी आंसर है, यानी कि आंसर है 15 से 59 वर्ष। वैसे असलियत में 14 से 65 होता है इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के हिसाब से, पर जिन देशों के अंदर लाइफ एक्सपेक्टेंसी कम होती है उस दिन भारत में हम यही मानते हैं क्योंकि 60 साल में सब रिटायर हो जाते हैं। तो दोस्तों एक तरफ आप देख सकते हैं पर्वत दे रखे हैं, हिल या फिर माउंटेन, और एक तरफ उनकी लोकेशन पूछी है। तो देखो ये बात याद रखना, जो चिन रेंज है वो मणिपुर में है, सभी को पता है, नाम से भी समझ में आता होगा, मणिपुर और म्यांमार के बॉर्डर पर है चिन रेंज। जापानीज इसी रेंज को क्रॉस करके भारत पहुंचे थे दूसरे विश्व युद्ध के दौरान, और इसीलिए आप इसको देखकर एलिमिनेट कर सकते हैं। और जब आप एलिमिनेट करने पर आते हैं तो सी का 2 है और आपको इसी एक चीज से आंसर मिल जाता है। देख रहे हैं जी हाँ, जो दोषी हिल है वो हरियाणा में है, अरावली इसका हिस्सा है, और मेरे प्यारे मित्रों एक एक्सटिंक्ट वोल्केनो है, एक लुप्त ज्वालामुखी है। ठीक है, तो देख सकते हैं डी का आपको 1 दिखता है। बिलारी रेंज जो है दोस्तों समझ में आता है कर्नाटका में है और खास रूप से वेस्टर्न घाट्स का ही हिस्सा है। साथ ही बटेश्वर हिल बिहार में आपको मिलता है देखने को, कहां पर मिलता है? बिहार में आपको देखने को मिलता है बटेश्वर हिल। जी हाँ, तो इसका आंसर आप देख सकते हैं क्या है, आंसर है इसका सी। आंसर क्या है दोस्तों? सी आंसर था। अच्छा, एक तरफ क्रांति है, एक तरफ किस चीज से संबंधित है। देखिए आप सभी को पता होना, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, सभी को पता है कि जो गोल्डन रेवोल्यूशन है यानी कि गोल्डन क्रांति, वो किस चीज से रिलेटेड है बताएं? शहद। ग्रे क्रांति फर्टिलाइजर उर्वरक, पीली क्रांति तिलहन, क्योंकि तिलहन का उत्पादन भारत में कम हो गया है जब से हरित क्रांति आई है, और काली क्रांति पेट्रोल, इससे पेट्रोल। तो यहां पर अगर आप इन सभी को मैच करते हो तो जो ए है वो 2 है, तो ये करते ही आप दो ऑप्शंस को एलिमिनेट करते हो, जो बी है वो 4 है, तो आंसर आपका ए आता है, आंसर है इसका ए। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर मूव ऑन करेंगे। भाई इनमें से कौन सा देश भूमि बंद है, यानी कि कौन सा देश जो है मेरे प्यारे मित्रों वो भूमि बंद है। तो एक बार मैं वर्ल्ड मैप आपको यहां पर दिखाना चाहूंगा दोबारा से, और अगर आप वर्ल्ड मैप देखते हैं तो ये देख लीजिए, ये बोलीविया है, ये देश मैं आपको जूम इन करके भी दिखाता हूं, और आपको ये देश भूमिबंध दिखता है, है ना। देखो भूमिबंध है या नहीं है बताओ। पेरू के पास प्रशांत महासागर पर तट है। अगर आपने कभी ओशन करंट्स के बारे में पढ़ा हो, महासागर की धाराओं के बारे में पढ़ा हो, तो ये बात भी आपको पता होनी चाहिए कि एक करंट है, एक महासागर की धारा है जिसका नाम है पेरू करंट, है ना।
चिले के पास भी प्रशांत महासागर का तट आपको देखने को मिलता है। तो चलिए उस क्वेश्चन के ऊपर मूव ऑन करते हैं। तो और इसका आंसर क्या होना चाहिए? बोलीविया। क्या होना चाहिए? डी। सीधा क्वेश्चन था, आसान क्वेश्चन था, ये क्वेश्चन गलत नहीं हो सकते। भाई जो पृथ्वी है उसका एटमॉस्फेयर, भाई ये पृथ्वी के वायुमंडल की बात करता है ना कि पृथ्वी की। और जो पृथ्वी का वायुमंडल है वो खास रूप से बाहर जाने वाली स्थलीय विकिरण, जो कि आपकी दीर्घ तरंग विकिरण का हिस्सा यानी कि लॉन्ग वेव रेडिएशन है उसका है। तो लॉन्ग वेव टेरेस्ट्रियल रेडिएशन, स्थलीय विकिरण यानी कि टेरेस्ट्रियल रेडिएशन, आंसर इसका ए होना चाहिए। ग्रीन हाउस गैसें इसी से गर्म होती हैं, कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन जो है। अच्छा, अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, स्टील प्रोडक्शन किसका है? टॉप भारत है, फिर टॉप चाइना है, फिर भारत है। तो आंसर ए होगा, ये बात तो सही है, कोई इसमें शक नहीं है। तो, तो यहां पर बात करता है भूमध्य भूमध्य सागरीय जलवायु के बारे में। तो इस क्वेश्चन को समझना थोड़ा सा जरूरी है और मैं वर्ल्ड मैप के तहत ही इसको समझाने का प्रयास करूंगा। देखो, तो भूमध्य जलवायु आपको यहां पर कैलिफोर्निया में मिलती है, इस पूरे क्षेत्र में आपको देखने को मिलती है भूमध्य जलवायु। और इसके अलावा साउथ अफ्रीका में, सेंट्रल चिले में, साउथ अफ्रीका के सॉरी इस कोस्ट पर, सेंट्रल चिले में और ऑस्ट्रेलिया के इस कोस्ट पर आपको ये देखने को मिलती है। तो यहां पर होता यह है कि दोस्तों सूरज के विस्थापन की वजह से, यानी कि जो मूवमेंट ऑफ सन है, प्रेशर बेल्ट्स भी खिसकती हैं। जब सर्दियां आती हैं तो इस क्षेत्र में उत्तर दिशा से वेस्टर्ली विंड चलती है, ऐसे। ये आपकी पछुआ हवा है, जो कि पछुआ हवा समुद्र से जमीन की तरफ चलती है, इसीलिए वो अपने साथ नमी लेकर आती है और सर्दियों में, विंटर में बारिश होती है। वहीं गर्मियों में सारी की सारी ताप पेटियां उत्तर की तरफ चली जाती हैं और इसी वजह से इस क्षेत्र में अब सूखी हवाएं चलती हैं, जिनको आप ट्रेड विंड्स कहते हो। ट्रेड विंड्स होती हैं और वो आपकी कैसी विंड्स होती हैं? वो होती हैं ऑफ शोर, यानी कि जमीन से समुद्र की तरफ ऐसे बहती हैं, यूं देख रहे हो, ये ये देखो, तो टेरेस्ट्रियल आप इसको कह सकते हो। और इसीलिए मेरे प्यारे मित्रों, बहुत इस क्वेश्चन के ऊपर भी कंफ्यूजन है लोगों का, लेकिन मेरी गारंटी है कि इसका आंसर बोथ होना चाहिए, बिल्कुल ठीक बात है, और इसका आंसर डी होगा। 144वें प्रश्न का आंसर डी होगा। बहुत लोग कह रहे हैं कि रीजन गलत है और इसका आंसर बहुत सारे लोग बी बता रहे हैं, लेकिन मेरी ये गारंटी है दोस्तों कि आंसर डी होना चाहिए, I am damn sure.
चलिए, तो यहाँ पर ज्योग्राफी खत्म होती है। एक और क्वेश्चन था, वो I think गायब हो गया है, मैंने कराना भूल गया हूं। किस रिलीजियस ग्रुप की पॉपुलेशन मेरे प्यारे मित्रों अर्बन एरियाज में रहती है? यहां पर आपको दिखता है ये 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 क्वेश्चन है। तो आंसर उसका जैन है, ये बात याद रखनी है आपको। आंसर क्या है? जैन। ये आपको नीचे लिखा दिख रहा होगा, है ना, जैन आंसर है। क्या है आंसर? जैन। तो ये क्वेश्चन है जो थोड़ा सा यहां पर you know कुछ टेक्निकल फॉल्ट के कारण आपको दिख नहीं रहा होगा, पर अब आपको ये क्वेश्चन दिखेगा। तो which religious group in India has its highest urban population? तो देखो 80% जैन टाउन्स में रहते हैं और शहरों में रहते हैं, और 43% बुद्धिस्ट शहरों में रहते हैं। तो आंसर इसका डी होना चाहिए, यानी कि इसका आंसर जैन होना चाहिए। आ रही है बात समझ? बताएं मुझे। फाइन, चले तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं और अब एनवायरमेंट और इकोलॉजी की बात करते हैं। बहुत ही आसान क्वेश्चन आए थे एनवायरमेंट इकोलॉजी से, आपको फटाफट फटाफट बताऊंगा। सबसे पहला प्रश्न पूछता है, निम्नलिखित में से कौन सा वृक्ष पर्यावरण के लिए खतरा है? देखिए पर्यावरण के लिए खतरा वो पेड़ होगा जो वहां का एंडेमिक नहीं है। खास रूप से यूकेलिप्टस का जो पेड़ होता है वो जहां उगता है वहां की जमीन को बंजर कर देता है, वहां की पानी को सुखा देता है। तो जो तराई क्षेत्र है वहां पर अंग्रेजों ने सबसे पहली बार यूकेलिप्टस के पेड़ लगाए थे, जिससे कि वहां पर पानी थोड़ा सा कम हो जाए, मलेरिया कम हो, और इसलिए जो आंसर है वो बी है। आनी चाहिए बात समझ, ठीक है। पांचवें प्रश्न का डीडीटी यानी कि डाइक्लोरो डाइफिनाइल ट्राइक्लोरोइथेन जो है वो किस प्रकार का प्रदूषक है? सभी को पता है दोस्तों, ये एक बायो तो है ही नहीं ना, ये जैविक तो उसमें कुछ भी नहीं है, तो इसको हटा दो। नॉन पॉल्यूटेंट भी नहीं है दोस्तों, आंसर बी है। आंसर इसका नॉन बायो बायोडिग्रेडेबल पॉल्यूटेंट है। ग्यारहवां प्रश्न दोस्तों, पर्यावरण पर्यावरण संरक्षण अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ था? आंसर है 1986, 1986। आंसर डी है, आंसर डी है। बारहवें सत्रहवें प्रश्न पे आते हैं दोस्तों। अच्छा ये साइंस एंड टेक का क्वेश्चन है तो नहीं करेंगे। हाँ, तो यहां पर देखो बहुत ही आसान क्वेश्चन आता है और पूछता है आपसे, एक तरफ डे दिए हुए हैं, एक तरफ क्या इवेंट होता है उस दिन वो दिया हुआ है, तो क्या इसका आंसर होगा? तो देखो इसका आंसर बहुत ही इजी है, 5 दिसंबर को होता है विश्व मृदा दिवस। कैसे पता? रिसेंटली सदगुरु जी ने अपनी एक बाइक राइड शुरू करी थी, पता होना चाहिए आपको, और इस दिवस वाले दिन ही वो उन्होंने स्टार्ट करी थी, याद रखना आपको। तो जो डी है वो होना चाहिए 3, और इसलिए इसका आंसर है आपका आंसर सी। जी हाँ, इसका आंसर सी है, याद रखना है। अगला प्रश्न, भाई ऐसा कौन सा भारत के अंदर एयरपोर्ट है, हवाई अड्डा है जो पूर्ण रूप से सौर ऊर्जा द्वारा संचालित है? उसका आंसर है कोची, केरला में है। बी आंसर है दोस्तों। अगले प्रश्न के ऊपर आते हैं। देखो यहां पर बात करता है लिम्नेटिक जोन की। देखिए लिम्नेटिक जोन वो क्षेत्र होता है, अगर ये समुद्र है तो ओपन ओशन को हम लेमनेटिक जोन कहते हैं, जहां पर आप देख सकते हैं कि ठीक ठाक मात्रा में फाइटोप्लैंक्टन्स जो हैं वो उगते हैं। तो ये ठीक है, ये भी ठीक है, लेकिन सही इसका एक्सप्लेनेशन ये नहीं है। तो इसका आंसर है सी। आंसर क्या है इसका? क्वेश्चन का सी होना चाहिए दोस्तों हमारे हिसाब से। आंसर है सी। जी हाँ, थर्टी फोर्थ क्वेश्चन का। थर्टी सिक्स क्वेश्चन के ऊपर आएंगे भाई। 1975 में इनमें से कौन सी you know वन्य जीव अभ्यारण्य है जिसको स्थापित किया गया था? कतरनी घाट, जी हाँ, आज के समय पर ये लखीमपुर खेड़ी में है, आप जानते हैं, और घाघरा नदी यहां से निकलती है, इसको 1975 में आप देख सकते हैं स्थापित किया गया था। फोटोकेमिकल स्मॉग के अंदर अधिक मात्रा में क्या होता है दोस्तों? ओजोन होती है, ये बात आपको समझ में आनी चाहिए। आंसर इसका बता दिया है दोस्तों। सबसे पुरानी तेलुगु देशम पार्टी है जो 1982 में स्थापित की गई थी, <clears throat> इक्यासी में। वहीं जो बहुजन समाजवादी पार्टी है वो उन्नीस सौ तिरासी में। तो थ्री सबसे पहले और वन उसके बाद। तो आपका आंसर होना चाहिए बेसिकली ए। क्या होना चाहिए? ए। ठीक है जी हाँ, ज्योग्राफी का क्वेश्चन नहीं है पर फिर भी मैंने करा दिया। दोबारा से क्वेश्चन आता है दुधवा नेशनल पार्क के ऊपर, जो कि लखीमपुर खेड़ी में है। अभी आपको बताया कतरनी घाट और दुधवा आसपास हैं और बीच से घाघरा नदी निकलती है, बिल्कुल चिपके हुए हैं, एक साथ जुड़े हुए हैं। भाई इनमें से क्या चीज बायोडिग्रेडेबल है बताएं? आंसर है ऊन, क्योंकि वो प्राकृतिक है। अगला क्वेश्चन, स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट के हिसाब से सबसे ज्यादा इंक्रीज कहां पर हुआ है दोस्तों? याद रखना साउथ इंडिया में जंगल इंक्रीज हो रहा है, नॉर्थ ईस्ट इंडिया में डिक्रीज हो रहा है और नॉर्थ इंडिया में कुछ ज्यादा फर्क नहीं पड़ रहा। तो आंसर है इसका आंध्र प्रदेश। आंसर होना चाहिए डी। जी हाँ, अगला प्रश्न आता है भाई आर्सेनिक कहां पर मिलता है? प्राकृतिक रूप से बांग्लादेश के अंदर, पानी के अंदर आर्सेनिक काफी ज्यादा मात्रा में, पश्चिम बंगाल में भी यही एक इशू है और ये क्वेश्चन लास्ट बार भी रिपीट हुआ था, पर उसमें ऑप्शंस अलग थे, उसमें स्टेट्स दी थी इंडिया की, आंसर था वेस्ट बंगाल, अब आंसर है बांग्लादेश। भाई इनमें से बायोमास एनर्जी कौन सी नहीं है? न्यूक्लियर एनर्जी नाभिकीय ऊर्जा, परमाणु ऊर्जा नहीं है दोस्तों, ये बात याद रखनी है। केबुल लेमजाओ नेशनल पार्क कहां पर है? सभी को पता है, लोकटक लेक में, मणिपुर में है। अगला प्रश्न आता है दोस्तों, यूएनईपी के हिसाब से, फ्रंटियर रिपोर्ट के हिसाब से सबसे ज्यादा नॉइस पॉल्यूटेड सिटी कौन सी है भारत में? मुरादाबाद है। वैसे पूरी दुनिया पूरी दुनिया में ढाका है, फिर मुरादाबाद है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, ओजोन डे कब मनाया जाता है? 16 सितंबर दोस्तों आंसर है, याद रखना, सिक्सटींथ ऑफ सितंबर। इको मार्क, जी हाँ, बहुत ही आसान क्वेश्चन था, एनवायरमेंट फ्रेंडली इको मार्क को हम कहते हैं। नाइन्टी फोर्थ क्वेश्चन पर मेरे प्यारे मित्रों हम आते हैं और आप देख सकते हो दोनों जो है आ, सही है, आप देख सकते हैं दोनों स्टेटमेंट ठीक है, आंसर इसका बी होना चाहिए।
आंसर होना चाहिए B. 102 question, green house gas निम्न में से कौन सी नहीं है? भाई मीथेन भी है, कार्बन डाइऑक्साइड भी है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन भी है, लेकिन आर्गन नहीं है। आंसर ए है, आर्गन एक इनर्ट गैस है, रिएक्ट जो है वो नहीं करती। 105वां क्वेश्चन, सैटर्न के ऊपर क्या है? देखो 75% और 25% हाइड्रोजन और हीलियम है और तीसरी गैस जो है वो मीथेन है, तो आंसर इसका सी है। बेसिकली आंसर क्या है? सी, याद रखिएगा दोस्तों। एक तरफ बायोस्फीयर रिजर्व दिए हुए हैं और दूसरी तरफ कौन सी स्टेट में, बहुत ही आसान क्वेश्चन था। मानस असम में है, यानी कि ए जो है वो थ्री से मैच कर सकते हो आप, बी जो है वो फोर है, एक सुंदरबन वेस्ट बंगाल में है, नंदा देवी जो है वो दोस्तों उत्तराखंड में है और पंचमढ़ी मध्य प्रदेश में। तो ये क्वेश्चन कैंसिल हो सकता है क्योंकि नंदा देवी उत्तराखंड में और यहाँ उत्तर प्रदेश दिया हुआ है, तो मोस्ट प्रोबेबली ये क्वेश्चन कैंसिल होगा। दोस्तों यहाँ पर वॉइस की बात की है और जी हाँ आंसर यहाँ पर क्या होगा, आप इसको क्रॉस बना दो ऐसे, ये आंसर है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, गंगा एक्शन प्लान कब आया था? जी हाँ दोस्तों, गंगा एक्शन प्लान की बात करते हैं और इसका एकमात्र उद्देश्य था कि गंगा को गंगा को प्रदूषण रहित करे करना। आंसर ए है। नेक्स्ट क्वेश्चन, देखो यहां पर बहुत विवाद है इस क्वेश्चन में। विवाद इसीलिए है कि इनमें से कौन सी ऊर्जा अल्टीमेटली सूरज से नहीं आती। देखो ऐस, आप खुद सोचो, ऐसी ऊर्जा जो आप सौर मंडल के बाहर बना सको, जियो थर्मल एनर्जी आप पृथ्वी के अंदर से निकालते, तो पृथ्वी तो सौर मंडल में ही है, तो आंसर न्यूक्लियर एनर्जी है, सौर मंडल के बाहर भी आप बना सकते हो और आंसर इसका बी है दोस्तों। आती है बात समझ। लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बताएं यहां पर डॉल्फिन डे किस दिन मनाया जाता है? आंसर बी है फिफ्थ ऑफ अक्टूबर। सीधे सीधे क्वेश्चंस थे, एनवायरमेंट के आसान थे। और इसी के साथ मैं आपको कह रहा हूं दोस्तों, क्लास खत्म होती है, आप UPPCS का बैच ज्वाइन कर सकते हैं। इसी के साथ दोस्तों नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। नीचे दिए गए नंबर पर जरूर कॉल कीजिएगा, आप कॉल करते हैं तो आप ही का बहुत ज्यादा फायदा होगा। दोस्तों आशा करता हूं कि क्लास काफी इंटरेस्टिंग लगी होगी। इसी के साथ दोस्तों नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब।